पंखो को खोल जमाना स्तिर पुडान देखता है जमी पे बैठे दोस्त क्या आसमान देखता है लेहरों की तो फितरत है सोर मचाना अरे लेहरों की तो फितरत है सोर मचाना मनजिल उसी को मिलती है दोस्त जो नजरों में तूफान देखता है तो ये जो तूफान है मेरे प्यारे बच्चो मेरे सारे जीए स्प्लिंड के करांतिकारियों आपको देखना है आपके माबाप के सपनों के लिए क्योंकि काफी जोन लुझाए तो क्या सर हमारा एक्ज्जाम पॉस्प्ञूर्ण हो जाएगा क्योंकि कुछ लोगों तुए बहाना चाहिए अपनी मंजिल से दूर जाने के लिए और उन मतिम यक्दिशादम को कभित अपना मुकाम आसिल नहीं होता तो सबते पहले आज जो जो वीडियो है ना इसका परपज यह है कि सर हमारा एक्जाम कब होगा फाइनल क्या है हम बहुत ज्यादा कंफुजिंग है कुछ स्टुडेंश तो ऐसे हैं जिसने अभी तक स्टार्टिंग नहीं की प्रिपेशन तो उन अभी विध्यार्तियों को पूरी रणनीती बताऊंगा कि क्या सर आज पढ़ने पर भी हमारा सेलेक्षन हो सकता है क्या बिल्कुल हो सकता है तो मैं दिनेस्तुमारा स्वागत करता हूं सभी प्यारे बच्चों के ऑफिस यूटूब चैनल पर आज आप फरस्ट टाइम हमारे से जोड़े तो दोस्तों इस वीडियो को सेयर कर दो सब कुछ बताने बाला हूं लैब असिस्तेंट से रिलेटिड ठीक है टैन्सन लेने के किसी को कोई जूर्ट नहीं है यह कोर्स के बारे में भी हम बात करेंगे सब से लास्ट में कब होगा एक्जाम वो सारी बात करेंग और आविदन 19 मार्थ 2022 से शुरू कर 17 अपरिल 2022 तक है और एक्जाम डेट चार जून को और यह दिनस्पोर नहीं जारी किया है तो क्या तर हमारा एक्जाम चार जून को नहीं होगा अरे प्यारे बच्चे आपका एक्जाम चार जून को होगा यह लिख दिया लो लैब असि मैं रहा हूं मेरी एक लाइन कई बच्चों का भविष्टे खराब कर सकती है अगर मैं ऐसा बोल दू कि एक्जाम चार जून को नहीं होगा तो स्टुडेंट्स पढ़ना बंद कर देंगे पढ़ाई बढ़ना बंद कर देंगे या फिर पढ़ाई में थोड़ी डेलता बर् हमारी एक्जाम डेट को पोस्पोन वाला भी नहीं किया है और हमारा कब से फोरम स्टार्ट होंगे दोस्तों अभी आपने देखा होगा कि आपके 18 से 19 जून के अराउंड साहिद ये आपके संपुटर अनुदेश्त की भरती होने वाली है अधिनस बोर्ड करवा रहा है ठी स्टी मंत के अंदर अंदर आपकी वैकेंसी की फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे तो घबरानी की किसी को कोई आउसकता नहीं है जी इस प्लेनिट सुरुआज से और लाज तक यहीं बोलेगा जब तक ऑफिस्यल नौटिफिकेसन जारी नहीं हो जाएगा एक्जाम चार जून को होगा तो आप लोगों को बिल्कुल भी ऐसे घबरानिक जूरुत नहीं है हमें त्यारी चार जून के इसाबसे करनी है तो सर अब कैसे त्यारी होगी चार जून के इसाबसे जो स्टुडेंट्स अभी भी जी इस प्लेनिट से नहीं जुड़ा है उनके लिए मैं बता तो कोर्स आपका बिल्कुल भी कोषली नहीं कर रहेखा हम ने यह जो गुरूदक्सिन केवल आर्च निन्यार में कर रहेखी है और यह घुरूदक्सिन कब तक रहेगी यह आपके होली तक रहेगी मतलब यह लगबग हम रखेंगे 18 मार्च तक 18 मार्च तक तो स्टूरुद किसी तरीके से करने है लास्ट अस्टी दिन रहें तो सब से पहले किसी भी exam की preparation करने से पहले हमारे माइन में दो चीज होती है किसर हम कैसे त्यारी करेंगे जिसमें एक तो आती है ठ्योरी अब ठ्योरी शुरुवात हम basic से अब यहां पर दो तरह के students हमें देखने को मिलेंगे जो ऐसे स्टुडेंट भी है जो लास्ट सिक्स मन्स से प्रिपेर कर रहे हैं और कुछ ऐसे स्टुडेंट हैं जो अभी से शुरू करेंगे सपोर्च करो आज से ही शुरू करने वाले हैं ठीक है आज से ही क्या हो रहे हैं एक्टिव हो रहे हैं ठीक है तो मैं उन दोनों तरह क स्टुडेंस को जो पिछले लाज 6 महिने से त्यारी कर रहे हैं न दोस्तों उनको तो बेनेफिट मिलेगा एक्जाम के अंदर लेकिन जो अभी से अगर अच्छे तरीके से देखो क्या करना है हमें यह मान के चलना है कि हमारा एक्जाम च्यार जोनको है तो आज से पहले तो ज तो भी का दिया क्या डाइजेस्ट्स सिस्टम तो उसको कंप्लीट कर की उठना है फिस technique में आपने जने वेवाले एक्ट उठा दिया तो उसको जब तक मत उठना चली बहार भूकंप आजाए बहार आंध्या चले बहार तूफान आई हमें नहीं उठना है हमें जब तक यह chapter complete नहीं हो जाएगा आपको पता है किस तर हम कहां से करें आपके पास आपके खुद के नोर्स होंगे नहीं होंगे तो हम खुद आपको करवा देंगे इस कोर्स के अंदर जितने भी नोर्स है आप खुद से कवर कर लो जो सेप्टर ही समझ में आ रहा तो सरकी क्लासी देखो अपली किस्तन के अंदर या फिर आप जो भी आपको जो भी एजुकेशन चैनल आपको बैस लगता है वहां से आप पड़ो हम कभी फोर्स नहीं करते लेकिन हम अपना बैस करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि स्टुडेंट उस्ते कनेक्टर रहके मेहनत करके पढ़ए ठीक है जनाब अब उसके बाद मैं अगले पाइंट में चलना चाहूं कि यह चीज हमने मैं बताई पहले थोरी कवर करना शुरू कर दो अभी जैसे दो च्य क्या करने जा रहे हैं आपको पता है कि सलीबस के अंदर आपका बायो फीजिक्स कैमेस्ट्री रास्तान इस्ट्री रास्तान जोगरोफी आठ एंड कल्चर रास्तन आठ कल्चर यह रहने वाला है जिसमें से यह आएंगे आपकी स्टो क्यूशन 2 mcq और यह आएंगे आपक होगा वह 4 जून को है अब हम क्या कर रहे हैं जी एक्स प्लेनेट टीम आपके लिए 21 मार्थ से क्या एक नया सर्प्राइज रास्तान के इतियास में आने वाला है जी हां 21 मार्थ को हम क्या करेंगे जैसे मैं बाइलोजी का एक चेप्टर उठाया पीजिक्स वाले सर ने बा महा महराथन हम शुरू कर रहे है 21 तारिक से जी इसमें टोपिक वाले करवाएंगे और यह कहां तक चलेगी यह आपकी टोपिक वाले महराथन चलेगी दोस्तों कब तक फंदरा मही तक 15 मही तक MCQ के दवारा रिवजन होने वाला है तो इसलिए अगर आपको ये फैसला सही लगाओ तो अभी लाइक करें मतलब लाइक का आप कॉमेंट सेक्षिने दे सकते हो कि लग रहा है कि ये नया स्टैप हो सकता है बिल्कुल एक अनर्जेटिक स्टैप है देखने हैं बहुत से लोग इसको कोपी करने को सिस्ट करेंगे लेकिन एक नया अनर्जेटिक स्टैप एक दिन क्लाश सलेगी बाइलोजी फीजिक केमेस्ट्री की उसी समय महा महराथन उससे अगले दिन राजस्तान जिक्ये की जिसमें हिस्ट्री जोगरफिर कल्चर के 50 किस्टन और 100 किस्टन तो रहन 21 मार्च से ऐसे करके 15 महीं तक एक बर दुबारा हम सारे रियुजन करवा देंगे सुरुवाद से जो इन आम स्ट्री को भी देखके चला जाएगा उसकी भी सेलेक्शन के जांसिस बहुत जादा है क्योंकि हम सारे इंपोर्टेंट किस्टन कवर करवा देंगे इस से डाइम करवा देंगे जिसको कोई भी इस नंबर पर कर सकता है आपको जीच प्लेनट एप के अंदर बी नंबर मिल जाएंगे सब जगह आपको नंबर मिल जाएंगे वार्सप गूर्प में भी आड़ होना है तो लास की समय अब बच्चा आपके पास तहीं में नहीं बचा है मैं फिर बोल रहा हूं समय नहीं बचा है हमें मेहनत और ज्यादा करनी है समय बहुत कम बचा आप लोगों के पास तो जो बच्चा अभी भी तोया हुआ है निंदों के अंदर है जग जाओ दोस्तों ये समय कभी वापिस लोटके नहीं लेने आने वाला क्योंकि इस समय हम वो मुकाम आतिल कर सकते हैं उस मंजिल को पा सकते हैं जिस मंजिल को पाने के लिए हमारे घरवालों ने इतना पैसा खर्च किया हमारे को पढ़ाने के लिए हमारे माबाप दिन र सपने दिखाई रिखते हैं कि हमारा बच्चा कब गवर्मेंट जोब लगेगा तो वो जोब लगने का समय आहा गया है एक्जाम चार जून को हो ना हो लेकिन आपके अंदर इतनी अनर्जी होने चाहिए कि सर चार जून तक तो हम पूरा उस मैदान में युद्ध लड़ने के लिए त्यार होंगे ठीक है होगा चार जून को कैसे नहीं होगा क्योंकि सारी डेटा सुके मैं फिर एक चीज़ कह रहा हूँ जब तक गवर्मेंट की तरब से कोई भी ओफिस्यल नोटिफिकेशन ना आ जाए तब तक किसी यूटूबर की बात पर विश्वास नहीं करोग है बाद की बाद में देखी जाएगी क्या होगा फिलाल अभी हमें चार जून लास्ट लाइन फिर कह रहा हूँ चार जून हमारा टार्गेट होना चाहिए लास्त असी दिन है हमारी जिनकी के ठीक है तो शेयर करना जो बच्चा कोई भी डाउट है कुछ भी कंप्यूजन ह मुझसे बात करो हमारे जिस टीचर से बात करना चाहते उनसे करो जिससे आपको मोटिवेशन मिलता उनसे मोटिवेशन लेके बस अपने पढ़ाई शुरू करो मेहनत करो आजके लिए इतना ही सेयर करो दोस्तों अपने सब दोस्तों तक इस चीज को पुजा दो अपना स्ट लगाव वार्टसप तो आज के लिए इतना ही जाहिन टाटा बाई-बाई लग्यू टो वाई-डियर स्टूडर्ट जाहिन